आज मैं बनाने वाली हूँ झटपट सैंडविच। सो हेलो एवरीवन, आज हम बनाने वाले हैं सैंडविच। सैंडविच बनाने के लिए हमें सबसे पहले मसाले रेडी करने के लिए आलू उबालने रखेंगे, जिसमें मैंने चार से पाँच आलू उबालने के लिए रखा है। थोड़ा सा नमक डाल के, जिससे आलू जल्दी पक जाते हैं। तो ये एक टिप्स है। तो आलू उबालने रख दिया है। आलू उबालने रखने के बाद वो पकता है, तब तक हम बना लेते हैं हरी चटनी। हरी चटनी बनाने के लिए हमें लग रहा है थोड़ा सा सांभर। मैंने अंदाजे से लिया है चार से पाँच हरी मिर्ची, जितना तिखट आप खा सकते हो उस हिसाब से आप ले सकते हो। मैंने अपने हिसाब से लिया हुआ है। और इसमें डाला है मैंने आधा नींबू। इसे हम पीस लेंगे मिक्सी में। मिक्सी में पीसने के बाद इसका जो लिक्विड तैयार होगा वह ना तो कोई पतला होगा ज़्यादा, ना ही गाढ़ा, नॉर्मल सा इसे रखना है ताकि ब्रेड में ये अच्छे तरीके से फैल जाए। इसके बाद हरी चटनी हमारी रेडी हो चुके हुए तो हम बना लेंगे अभी रेड चटनी। रेड चटनी बनाने के लिए हमने लिया है इसमें दो चम्मच इमली सॉस, एक चम्मच रेड चिली सॉस लिया हुआ है और दो चम्मच के करीब इसमें लिया हुआ है टमाटो सॉस। इसे अच्छे तरीके से हम मिक्स कर लेंगे तो ये थोड़े से खट्टी मीठी टाइप की चटनी रेडी हो जाएंगी, जो हमारी रेड चटनी है। तो आलू के लिए हमें लगने वाला है कटा हुआ प्याज और हरी मिर्ची, और आलू रेडी हो चुका है तो इसे मैं हमने छिल के रख दिया है। तो चलिए अब इसे हम बघार लेते हैं। आलू बघारने के लिए हमने लिया एक चम्मच तेल। तेल में मैंने थोड़ा सा डाला है राई, जीरा, और इसके बाद हम डाल रहे हैं इसमें कटा हुआ प्याज और हरी मिर्ची। इसे हम अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद इसे हल्का ब्राउन होने तक पकने देंगे। हल्का ब्राउन होने के बाद इसमें हमने डाला है हल्का सा हींग और हल्दी, हल्का सा धनिया पाउडर और नमक स्वाद अनुसार। तो इसे भी हम अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे। मसाला अच्छे तक मतलब प्याज हरी मिर्ची अच्छे तरीके से पक जाने के बाद इसमें हम मिक्स कर लेंगे आलू को। आलू को अच्छे से मिक्स करने के बाद इसमें धनिया पत्ती डाल के इसे रख देंगे हम साइड में। तो चलिए अब करते हैं हम ब्रेड की तैयारी। तो ब्रेड हमारा अभी आ चुका है। ब्रेड में हम अभी लगाएंगे हरी चटनी। हरी चटनी से हमें अच्छे तरीके से फैला लेना है और इसके ऊपर हम लगाएंगे आलू का मसाला। इसे भी हमें अच्छे तरीके से ब्रेड में फैला लेना है चारों तरफ से। और देन सेकेंड ब्रेड जो रहेंगी इसमें हमें लगाना है रेड चटनी। इसे भी हम अच्छे तरीके से फैला लेंगे।
देन दोनों ब्रेड को एक दूसरे के एक दूसरे के साथ प्रेस कर लेंगे और इसे फिर हम तवे में सेक लेंगे। तो तवा हमारा अभी गर्म हो चुका है, तो इसमें हम डाल रहे हैं ऑयल। आप चाहे तो बटर भी डाल सकते हैं, बटर मेरे पास अवेलेबल नहीं था इसलिए मैंने ऑयल यूज़ किया हुआ है। तो देखिए ब्रेड को मैं कुछ इस तरीके से तवे में प्रेस कर रही हूँ हल्के आंच में। तो इसे हम दोनों तरीके दोनों साइड से सेक लेंगे अच्छे से क्रिस्पी होने तक का। हम इसे टोस्टर में भी बना सकते हैं, बट अभी टोस्टर अवेलेबल नहीं है, इसे हम अभी इसे गैस में बना रहे हैं। तो देखिए मैंने इसे नॉन स्टिक पैन में अच्छे से सेक लिया है। सेकने के बाद देखिए कुछ इस तरीके का दिख रहा है, एकदम टेस्टी सा यम्मी। तो इसे हम अभी कट कर लेंगे। कट करने के बाद इसे हम मेयोनीज़ के साथ सर्व करेंगे या फिर जो भी टमाटर सॉस हो इसके साथ सर्व कर सकते हैं, खा सकते हैं। तो I hope आपको ये वीडियो अच्छी लगी होंगी। अगर अच्छी लगी होंगी तो प्लीज़ इसे लाइक करना, शेयर करना और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी नहीं भूलना। मैं मिलती हूँ आपसे अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय। और आप भी इसे ज़रूर ट्राई करना और मुझे कमेंट्स में बताना। बाय।